सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज Piramal Pharma के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं अच्छी खासी तेज़ी इस शेयर में देखने को मिल रही है। वैसे मैंने प्रीवियसली भी आपको बताया था, जब इस शेयर में ब्रेकआउट हुआ था तो तब भी आपको ये बताया था क्या आगे इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। सो अगेन बताऊंगी इस वीडियो में अब क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। आगे बढ़ने से पहले वैसे आप लोगों ने अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है सो ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर प्रीवियसली दिया था इंडिगो पेंट्स का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पर पिरामल के पहले हम रिटर्न्स चेक कर लेते हैं क्या क्या इसके प्रीवियसली रिटर्न्स रहे हैं। वैसे ये हमने अपने ग्रुप में दिवाली पिकअप में भी दिया था प्रीवियस ईयर में। एंड देखेंगे आप अभी फ़िलहाल वन वीक में भी इसके जो रिटर्न्स हैं बहुत बढ़िया है, 18 percent nineteen percent almost. And one month में यहाँ पे भी सही रिटर्न्स इसने प्रोवाइड किए हैं twenty six percent twenty nine percent, तो बढ़िया ही रिटर्न्स हैं। एंड वन ईयर में भी one hundred eighty two percent returns रहे हैं। सो रिटर्न्स इसने बहुत बढ़िया प्रोवाइड कर दिए हैं। और देखेंगे आप ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, सो दो सालों में कह सकते हैं, एक दो सालों में ही इसके जो रिटर्न्स हैं सही नज़र आ रहे हैं, फोर्टी परसेंट है। वैसे इतने खास तो नहीं है बट ठीक रिटर्न्स हैं। आगे चलिए देखते हैं फंडामेंटली कैसा स्टॉक है ये। तो प्रमोटर्स आप देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न में जो प्रमोटर्स हैं इनके पास thirty four percent thirty five percent stake है और F I I D I I के पास भी अच्छे खासे स्टेक है। एफ I I के पास थर्टी वन परसेंट स्टेक है एंड डी I I के पास भी थर्टीन परसेंट स्टेक है और पब्लिक को ओनली नाइनटीन परसेंट दिया गया है। तो लिक्विडिटी यहाँ पर कम रहती है तो अच्छा रहता है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न तो यहाँ पर सही है, ठीक है। मेजॉरिटी वैसे अभी प्रमोटर्स के ही पास है तो सही है share holding pattern. Balance sheet में आप देखेंगे जो इनके रिजर्व्स हैं, रिजर्व्स इनके ठीक ठाक है। और जो बोरोइंग्स है, बोरोइंग्स में आप देखेंगे अंडर रिजर्व्स इनकी बोरोइंग्स है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम कह सकते हैं सही नज़र आ रहा है क्योंकि अंडर बोरोइंग बोरोइंग्स जो है अंडर रिजर्व्स ही है, ठीक है। जब चाहे ये चुका सकते हैं मतलब अपनी उधारी। तो बैलेंस शीट भी सही नज़र आ रही है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ठीक है। एंड क्वार्टरली रिजल्ट में आप देखेंगे एक क्वार्टर यहाँ पर जून क्वार्टर जो था नेगेटिव था, अदरवाइज आप देखेंगे दो तीन क्वार्टर से ये प्रॉफिटेबल ही रही है कंपनी। और कंपेयर टू सितंबर 2023 तो 5 करोड़ से इस टाइम पे जो प्रॉफिट रहा ये 23 करोड़ जनरेट हुआ है। तो मतलब प्रॉफिट भी इस टाइम पे ईयरली बेसिस में सही जनरेट हुआ है, इंक्रीजिंग फेज में रहा है। तो क्वार्टरली रिजल्ट भी इसके सही प्रोवाइड हो रहे हैं, बैलेंस शीट भी ठीक ठाक है, सही है और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी सही है। मतलब ओवरऑल स्टॉक जो है सही नज़र आ रहा है।
देखेंगे आप, वैसे मैंने प्रीवियसली आपको बताया था जब यहाँ पर ये स्टॉक एक ही रेंज में घूम रहा था, एक ही रेंज में ये फंस रखा था, तो यहाँ पर बताया था 240 41 के अबाव सस्टेन करता है देन अच्छा टारगेट ये आपको दिखा सकता है। बताया था 260 280 जाता हुआ दिख सकता है। एंड then मैंने अगेन एक और वीडियो में बताया था आगे क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस रहेगा, तो तब देखेंगे आप मैंने 300 के अराउंड तक कहा था और अब ये चल रहा है 297 के अराउंड। सो 300 के अबाव अगर ये वीकली क्लोजिंग दे देता है, वीकली क्लोजिंग में एक कैंडल फॉर्म हो जाती है, देन 320 के अराउंड ये नेक्स्ट जाता हुआ दिख सकता है। वैसे स्टॉक सही नज़र आ रहा है, अगर ज़्यादा क्वांटिटी आप लोग बुक करने का सोच सकते हैं, मोर देन हाफ आप लोग मतलब प्रॉफिट बुक करते रहिएगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। बाकी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड करने का सोच रही हैं सो कुछ क्वांटिटी आप लोग लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड करने का सोच सकते हैं और फ्रेश एंट्री लेना चाह रहे हैं तो अपने ओन रिस्क में लीजिएगा। यहाँ पर जो सपोर्ट लेवल रहेगा ये टू हंड्रेड एटी रुपीज़ के अराउंड रहेगा एंड नेक्स्ट सपोर्ट लेवल अब two hundred sixty sixty one के अराउंड रहेगा। जो ये रेजिस्टेंस थी अब ये सपोर्ट का काम करेगी। तो देखते हैं क्या होता है आगे इस स्टॉक में। वैसे तो सही स्टॉक है, रिटर्न्स भी इसने सही प्रोवाइड कर दिए हैं, तो आप लोग more than half quantity book करने का सोच सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी। Thanks for watching this video.